Hi friends, welcome back to another lecture on Parcham. I am Richa. हम कर रहे हैं 6 मंथ्स की Current affairs अलग अलग सेक्शंस या टॉपिक्स को लेकर के। आज का जो टॉपिक है that is national reports and rankings. जब भी हम रैंकिंग्स, इंडिसेस या Reports के बारे में पढ़ रहे थे, अभी से पहले जब भी मंथली Current affairs में हमने पढ़ा या फिर इससे पहले जो मैं कंपाइलेशंस लेके आई हूँ, हमने मिक्स पढ़े हैं नेशनल और इंटरनेशनल ranking और इंडिसेस को, लेकिन आज हम इनको सेग्रीगेट फॉर्म में पढ़ने वाले हैं। इंडिया के अंदर जो भी सर्वे होते हैं या Reports इशू की जाती हैं, रैंकिंग्स इशू की जाती हैं अलग अलग मिनिस्ट्रीज़ के द्वारा, डिपार्टमेंट्स या ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा, और जो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है उनको आज हम देखने वाले हैं। तो स्टेट्स को ranking दी जाती है, डिस्ट्रिक्ट्स को ranking दी जाती है, कुछ इंडियन ऑर्गेनाइजेशंस को ranking दी जाती हैं, या फिर कुछ रिपोर्ट इशू होती हैं अलग अलग सेक्टर की, एग्रीकल्चर सेक्टर की हो गई, एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड हो गई, या फिर सेक्स रेशो से रिलेटेड हो गई, तो वो सारी चीज़ें आज आपको कवर करनी है। ठीक है जी, स्टार्ट करें। आपको पीडीएफ कहाँ मिलेगा? इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा parchamclasses dot in website पे, वहाँ से आप ले सकते हैं। एंड चैनल uh, के ऊपर 6 months current affairs की एक अलग से प्लेलिस्ट बना दी गई है। आप लोगों की डिमांड आ रही थी कि मैम एक डिफरेंट प्लेलिस्ट बना दी जाए, वो बन चुकी है। और प्रीवियस वीडियोस जो भी हमने 6 मंथ्स कंपाइलेशन लिए हैं, वो Military एक्सरसाइजेज हो, डिफेंस न्यूज़ हो, Science Technology News हो, वो सब आपको वहाँ पे एक जगह पे देखने को मिल जाएगा। ऑलराइट, और अगर एक एक पीडीएफ नहीं लेना है, अगर आपको सब्सक्रिप्शंस चाहिए पीडीएफ के, सिर्फ Current अफेयर के चाहिए या फिर पूरे ही पीडीएफ बैंक के चाहिए, तो वो सब आप PARCHAM ऐप से ले सकते हैं। Alright, on this note let us start with today's session. सबसे पहली जो न्यूज़ आपको देखने को मिल रही है that is related to ISFR, that is Indian state of forest report. तो Indian state of forest report 2021 issue की गई या जारी की गई। किसने जारी की है ये? Forest survey of India. Forest survey of India होता है हर दो साल में, ठीक है, हर दो साल में फॉरेस्ट सर्वे होता है और फिर उसकी जो इशू होती है रिपोर्ट वो आपके सामने पेश की जा रही है। और ये कब से हो रहा है? 1987 से शुरू हो गया था, ठीक है। तो इस रिपोर्ट के हिसाब से जो इंडिया का फॉरेस्ट कवर है, फॉरेस्ट और जो भी ट्री कवर है, वो 2019 के कंपैरिजन में 2021 में 2261 स्क्वायर किलोमीटर बढ़ गया, यानी फॉरेस्ट एंड ट्री कवर हमारा राइज हुआ पिछले दो सालों में। और अब टोटल कितना हो गया है? अब total forest and tree cover India का 80.9 मिलियन हेक्टेयर्स पहुंच गया है। और अगर हम इंडिया के पूरे ज्योग्राफिकल एरिया की बात करें तो उसका कितना प्रतिशत या परसेंटेज फॉरेस्ट और ट्री कवर है, तो ये हो जाता है 24.62%। तो रफली आप कह सकते हो 25% पूरा जो ज्योग्राफिकल रीजन है इंडिया का उसका कवर होता है फॉरेस्ट और ट्री के अंदर। ठीक है जी, कौन है मिनिस्टर?
एनवायरनमेंट के भूपेंद्र यादव, और उन्होंने इसका ये एडिशन जो था ये इशू किया था। कौन सा एडिशन हुआ ये? सेवनटीन्थ एडिशन हुआ। ये सारे पॉइंट्स जो मैंने हाईलाइट किए हैं these are all very important. ठीक है, यहीं पे बात खत्म नहीं होगी। अब हम स्टेट वाइज थोड़ी चीज़ें देखेंगे कि कौन सा स्टेट है जिसमें सबसे ज़्यादा एरिया कवर होता है फॉरेस्ट का, कौन सा स्टेट है जो सबसे ज़्यादा परसेंटेज रखता है फॉरेस्ट की, ये सारी चीज़ें देखते हैं। सबसे पहला पॉइंट देखिएगा, the top three states in terms of increase in forest cover. Now एक और ट्रेंड एग्जाम में रिसेंटली देखने को मिला है कि भाई एग्जामिनर आपसे सिर्फ टॉप वाला स्टेट नहीं पूछेगा, वो सेकंड या थर्ड रैंक भी पूछ सकता है, है ना। अगर बहुत ही इंपॉर्टेंट रैंक या रिपोर्ट की बात की जाए तो थोड़ा ध्यान आपको यहाँ भी रखना है। अब यहाँ बात की जा रही है कि 2019 के मुकाबले 2021 में सबसे ज़्यादा इंप्रूवमेंट कौन से स्टेट ने दिखाया है फॉरेस्ट कवर के अंदर, यानी मैक्सिमम किसमें बढ़ोतरी देखी गई है। Answer is Andhra Pradesh. Map पे देख लीजिए फटाफट, आंध्र प्रदेश वो वीणा जैसा shape. So Andhra Pradesh second number पे तेलंगाना और थर्ड नंबर पे ओडिशा। ये तीन राज्य ऐसे हैं जिन्होंने मैक्सिमम इंप्रूवमेंट या बढ़ोतरी दिखाई है in terms of forest cover. ठीक है, नेक्स्ट हम आते हैं एरिया वाइज, यानी मैक्सिमम एरिया किसी भी राज्य, सारे राज्य अगर आप मिला लें तो मैक्सिमम एरिया फॉरेस्ट के अंडर में कौन से स्टेट में आता है? Answer is Madhya Pradesh, right. Madhya Pradesh largest forest cover है इसका, राइट। और उसको फॉलो करता है Arunachal Pradesh, Chhattisgarh, then Odisha and Maharashtra also. But Madhya Pradesh, Arunachal, Chhattisgarh, अगर ये तीन आप ध्यान रखेंगे काम बन जाएगा। नेक्स्ट हम आते हैं forest cover as a percentage of total geographical area, यानी कि किसी भी राज्य का जितना भी एरिया है उसका मैक्सिमम परसेंटेज फॉरेस्ट में कवर है। समझ रहे हैं दोनों बातों का डिफरेंस? एक होता है लार्जेस्ट एरिया, परसेंटेज की बात नहीं कर रहे हैं, है ना। हो सकता है वो उस राज्य का 25% ही है, लेकिन पूरे इंडिया के मुकाबले सबसे ज़्यादा एरिया कवर हो रहा है। लेकिन यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं कि एक स्टेट का जितना भी एरिया है उसका मैक्सिमम परसेंटेज, यानी कि अप्रॉक्सीमेटली 85% है ना, अपने स्टेट का 85% अप्रॉक्सीमेटली फॉरेस्ट के अंदर है। ऐसा कौन सा राज्य है? मिजोरम, मिजोरम, राइट। सो ये दोनों में डिफरेंस समझ में आ गया। यहाँ सिर्फ एरिया की बात हो रही है, लार्जेस्ट एरिया अंडर फॉरेस्ट, और यहाँ बात हो रही है percentage area under forest. So largest area Madhya Pradesh का कवर्ड है फॉरेस्ट में, लेकिन परसेंटेज मैक्सिमम मिजोरम की है। कितनी? अप्रॉक्सीमेटली 85 आप कह सकते हो, 84.53%, followed by Arunachal and Meghalaya. ठीक है, तो नॉर्थ ईस्ट वाले स्टेट्स आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। फिर हम बात करते हैं मैनग्रोव कवर की। मैनग्रोव फॉरेस्ट कौन से होते हैं? दलदली इलाकों में देखने को मिलते हैं और इनकी जो रूट्स होती हैं वो ज़मीन से ऊपर आके, एरियल रूट्स हम बोलते हैं, तो हवा में आकर के सांस लेते हैं। अगर आपने कभी देखा हो ये मिट्टी है और उसमें से ऊपर इस तरह से मैनग्रोव की रूट्स बाहर निकली हुई होती हैं।
सो, uh, जो मैंग्रोव कवर है इंडिया में उसमें 17 स्क्वायर किलोमीटर का इजाफा देखा गया है कंपेयर टू, uh, 2019 और total 4992 square kilometre mangrove cover India में है। अब top 3 state in terms of mangrove increase, mangrove वाला एरिया कौन से 3 राज्यों में सबसे ज़्यादा इजाफा हुआ है इस, अ, कैटेगरी के अंदर? ओडिशा, महाराष्ट्र, कर्नाटका। तो इसमें आप सिर्फ ओडिशा ध्यान रखेंगे तो भी चल जाएगा। तो ओडिशा के अंदर सबसे ज़्यादा मैनग्रोव एरिया फॉरेस्ट का बढ़ा है 2019 के मुकाबले। आई होप ये जो पूरा सर्वे का रिपोर्ट है दिमाग में छप गया होगा। चलिए आगे चले। सो द नेक्स्ट क्वेश्चन फॉर्म में न्यूज आ रही है, which IIT has emerged as the best institute under CFTI, Central University and Institute of National Importance category. ये एक कैटेगरी है, ये पूरी एक कैटेगरी है। In the Atal ranking of institutions on innovation achievements, ARIIA, Atal ranking of institution on innovation achievement 2021 में एक कैटेगरी है CFTI, Central University और Institute of National Importance, इसमें कौन सी आईआईटी ने टॉप किया है? सवाल समझ में आ गया? ठीक है, आंसर इज आईआईटी मद्रास। अब ये सीएफटीआई क्या होता है? सेंट्रली फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूशंस होते हैं जो, उनको सीएफटीआई बोलते हैं। सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ होती हैं और, अ, नेशनल इंपॉर्टेंस के इंस्टीट्यूट में आईआईटी मद्रास ने किया है टॉप। सेकंड और थर्ड कौन रहा? बॉम्बे और दिल्ली सेकंड और थर्ड रहे। तो मद्रास, बॉम्बे, दिल्ली, मैप पे चला लो हाथ, फटाफट याद हो जाती है चीज़ें। मद्रास, आईआईटी मद्रास, बॉम्बे और दिल्ली, इसी सीक्वेंस में इन्होंने टॉप किया है इस कैटेगरी के अंदर। जो, अ, ये रैंकिंग्स हैं अटल इनोवेशन वाली, Atal, uh, rankings of institution on innovation achievement, यानी कोई भी नया इनोवेशन आपने किया है उसके बेसिस पे ranking है। तो ये 2019 से इसकी शुरुआत की गई थी और, अ, 2021 के अंदर नॉन टेक्निकल कैटेगरीज को भी इंक्लूड कर लिया गया। तो बेसिकली जितने भी पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूशंस थे वो दो मेजर, मेजर कैटेगरी में डिवाइड किए गए, technical and non technical institutions. और ये जो रैंकिंग्स हैं एक तरह से पाथ ब्रेकिंग रैंकिंग्स मानी जाती हैं, बिकॉज कौन सा इंस्टीट्यूशन कितने इनोवेशन की ओर काम कर रहा है, इंडस्ट्री लिंक्ड इनोवेशन हो, टेक्निकल फील्ड में हो या नॉन टेक्निकल में हो, तो इससे कॉम्पिटिटिवनेस बढ़ती है इंस्टीट्यूशंस में और नए नए इनोवेशंस कंट्री में होने के चांसेस बढ़ते हैं। ठीक है, तो ये जो इनिशिएटिव है ये ministry of education, government of India implement करती है, AICTE, All India Council of Technical Education and Ministry of Education के इनोवेशन सेल, ये दोनों मिलकर के इसको आगे कंडक्ट करते हैं। ऑलराइट, देन हम चलेंगे नेक्स्ट ranking के ऊपर। UP becomes India's top vegetable producer. दो साल के बाद यूपी ने वापस अपनी जगह हासिल की है और बना है इंडिया का top vegetable producing state. Fruit में नहीं है ये, सिर्फ वेजिटेबल यानी सब्जियों के केस में। तो सबसे ज़्यादा सब्जियों का उत्पादन कौन से, अ, राज्य में देखा गया? उत्तर प्रदेश में देखा गया। During the fiscal year 2022, उत्तर प्रदेश ने लार्जेस्ट शेयर वेजिटेबल का प्रोड्यूस किया। कितना? पूरे इंडिया का 14.8 परसेंटेज वेजिटेबल प्रोडक्शन यूपी से देखा गया। वेस्ट बंगाल सेकंड रहा। अभी पिछले साल वेस्ट बंगाल ने यूपी को पीछे कर रखा था, वेस्ट बंगाल सेकंड पे आ गया है 14 परसेंट, राइट। और अगर हम बात करें फ्रूट प्रोड्यूसर की तो आंध्र प्रदेश ने अपनी जगह वहीं की वहीं कायम रखी हुई है। Andhra Pradesh top fruit producing state है इंडिया का, ठीक है। वेजिटेबल में उत्तर प्रदेश है और फ्रूट्स में, फलों में आंध्र प्रदेश है। अगर आप टॉप थ्री देखना चाहें फ्रूट में तो आंध्र प्रदेश, फिर महाराष्ट्र और फिर आता है उत्तर प्रदेश। और वेजिटेबल में उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल और मध्य प्रदेश। आपके notes में जो साथ में इमेजेस डाली जाती हैं उन पर थोड़ा नज़र डाल लिया कीजिए, because उनमें भी काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन होती है और वो इसी पर्पज़ से यहाँ डाली जाती हैं, सुंदर बनाने के लिए नहीं होता, इन्फॉर्मेशन डाली जाती है, ठीक है। तो उसको भी जब आप notes पढ़ रहे हो do have a look at those pictures also. Now India India एक इंडिया के पास बहुत ज़्यादा स्कोप है फ्रूट्स और वेजिटेबल में एक लीडिंग एक्सपोर्टर बनने का। क्यों? क्योंकि क्वालिटी प्रोड्यूस है ही, उसके साथ लो कॉस्ट प्रोडक्शन यहाँ पे हम देते हैं एक्सपोर्टर्स को, और इसके लिए मतलब जो भी एक्सपोर्ट इंपोर्ट कर रहे हैं उन कंट्रीज़ को, और इसलिए काफ़ी सारा स्कोप है। और स्पेशल स्कोप देखा जाता है onion, mango pulp, fresh mango, dried walnuts यानी कि अखरोट जो सूखे हुए होते हैं, एंड ग्रेप्स, अंगूर। सो इन एरियाज़ में काफ़ी सारा स्कोप है और मेन एक्सपोर्ट भी इन एरियाज़ में देखा जाता है। अगली न्यूज़, अब फल सब्जियों से चलते हैं टाइगर की तरफ। So tiger death increased to 127 in 2021 as per state report. So uh, जारी Reports के हिसाब से पिछले पूरे एक दशक में, वन डेकेड यानी 10 सालों के अंदर सबसे ज़्यादा टाइगर डेथ किसी साल में दर्ज की गई तो वो की गई 2021 में 127 डेथ्स टुक प्लेस। अब इसमें नेचुरल और अननेचुरल दोनों कॉजेस शामिल थे। सो uh, 2021 में लाइक I told you 127 death हुई और दो अच्छा टाइगर सर्वे हर चार साल में होता है, ठीक है, चार साल में होता है। तो अभी जो एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइगर्स कितने हैं कितने नहीं, वो चार साल का टाइगर सर्वे का जो रिपोर्ट आएगा उसमें देखेंगे, लेकिन डेथ हर एक साल निकाल ली जाती है। सो 2020 में 106 टाइगर्स डाइड और 2021 में 127 हो गया ये नंबर। 2019 में देखेंगे तो 96 था। एंड uh, मध्य प्रदेश में ही मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइगर्स भी हैं और मैक्सिमम नंबर ऑफ डेथ भी देखी गई, 42 death followed by Maharashtra, Karnataka and UP, right. और लाइक I told you हर चार साल के अंदर uh, जो टाइगर सर्वे है वो किया जाता है। लास्ट हुआ था 2018 यानी 18 के अंदर, 2022 का भी रिपोर्ट रिजल्ट आना रहता है ऑफ कोर्स, राइट। सो 2018 के आंकड़े अगर हम देखें तो two nine six seven, दो हज़ार, two thousand nine hundred and sixty seven tigers are there. और 2014 से इसको कंपेयर किया जाता है because उससे पहले वाला सेंसस तभी हुआ था, उस समय दो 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 छः ये आंकड़े थे टाइगर पॉपुलेशन के in India. And minister of environment forest climate change Bhupendra Yadav. So forest हो, एनिमल्स हो, इनमें भूपेंद्र यादव जी को थोड़ा याद हम कर लेंगे। चलिए नेक्स्ट, आईएमडी यानी इंडियन मीटियोरोलॉजिकल डिपार्टमेंट। मीटियोरोलॉजी क्या होती है? जो कि मौसम विभाग हम कहते हैं, है ना। So Indian Meteorological Department has released climate of India during 2021 report. So हमारा क्लाइमेट कैसा रहा भाई 2021 में, उसकी रिपोर्ट सामने आई है। As per the report the year 2021 was the dash warmest year in India since the country wide record started in 1901। यानी कि 2021 के आंकड़ों ने एक चीज़ सामने लाके रखी कि 2021 सबसे बहुत गर्म, अ, साल रहा, नंबर वन। अब कौन से नंबर पे गर्म रहा, ये सबसे ज़्यादा गर्म रहा, दूसरे नंबर पे रहा, तीसरे, चौथे, पांचवें पे, और कब से, ये हम बात कब से कर रहे हैं, पिछले एक दशक की कर रहे हैं, पिछले 20 सालों की कर रहे हैं, 30 सालों की नहीं, जब से हमने कंट्री वाइड रिकॉर्ड स्टार्ट किया है हमारे क्लाइमेट का, यानी कि 1901, 1901। तो आपके दो क्वेश्चन बन जाते हैं कि इंडिया के अंदर कंट्री वाइड रिकॉर्ड क्लाइमेट का कब से शुरू हुआ, 1901, तब से लेके आज तक 2021 कौन से नंबर का सबसे गर्म दिन, अ, साल रहा? Answer is fifth, fifth warmest year of the, uh, duration since 1901। Okay, और स-, अब यहाँ ऑफ कोर्स ये सवाल आपके दिमाग में आना भी लाजमी और एग्जामिनर का पूछना भी बनता है कि भाई सबसे ज़्यादा गर्म साल कौन सा रहा, तो 2016, 2016 कैसे याद रख सकते हैं। 16 साल का कोई भी बच्चा या बच्ची होते हैं तो सबसे ज़्यादा गर्मी उसी टाइम होती है, गर्म दिमाग, मम्मी पापा से आर्ग्यूमेंट है ना, टीनेज का एक बहुत प्रोमिनेंट ईयर होता है, या कुछ करने का जुनून भी तभी सबसे ज़्यादा होता है, वो आग भी आप समझ सकते हैं। सो 2016 India reported the loss of 1750 lives, इतना ज़्यादा गर्मी थी इस समय, और महाराष्ट्र, अ, सबसे ज़्यादा एडवर्सली अफेक्टेड स्टेट देखा गया, 350 डेथ इसमें रजिस्टर की गई। आगे बढ़ते हैं अगली रिपोर्ट या Index की तरफ। The latest data on maternal mortality ratio, ये क्या है अभी देखेंगे, by the Registrar General of India shows that during the period between 2017 to 19 the MMR in India stood at what? यानी कि रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के हिसाब से जो, अ, मैटरनल मोर्टेलिटी रेशियो सामने आया है उसको हम हिंदी में कहेंगे मातृ मृत्यु अनुपात। मातृ मृत्यु अनुपात ये क्या होता है? 1 लाख लाइव बर्थ्स, यानी कि 1 लाख ज-, अ, अगर जीवित शिशु पैदा होते हैं तो कितनी मदर्स की डेथ हो जाती है उस प्रोसेस के दौरान, ठीक है। तो 1 लाख लाइव बर्थ्स में से कितनी मदर की डेथ होती है, that is MMR. Number of maternal death per 1 lakh live births during a given period. तो 2017 से 19 का जो लेटेस्ट डेटा है उसके हिसाब से एमएमआर कितना रहा आपसे पूछा जा रहा है। आंसर इज 103, 103 फीमेल्स और मदर्स डाइड, uh, during this period. और, uh, अगर हम 2015-17 या 16-18 की बात करें तो 15-17 के अंदर 15-17 में 122 वाज द रेशियो, उससे, uh, 16-18 की बात करें तो 113 वाज द रेशियो, uh, 17-19 में 103। टॉप कौन से स्टेट ने किया? टॉप करना यानी एमएमआर सबसे कम होना। यहाँ पे फीमेल मोर्टेलिटी जो थी ड्यूरिंग लाइव बर्थ्स वो सबसे कम थी, यानी मेटर्नल मोर्टेलिटी रेट सबसे कम होने के साथ टॉप किसने किया है मेटर्नल एंड चाइल्ड हेल्थ के अंदर? केरला ने, केरला में। और एमएमआर कितना रहा यहाँ पे? थर्टी रहा। Okay, followed by Telangana and Maharashtra. और अगर हम वर्ल्ड की बात करें, पूरे दुनिया की बात करें, तो सबसे लोएस्ट एमएमआर कौन सी कंट्रीज में देखा जाता है? Italy, Norway, Poland, Belarus. Italy, Norway, Poland and Belarus. I hope MMR is clear. Next चले, चलिए sex ratio at birth in India. एक और रिपोर्ट सामने आई कि भाई एट बर्थ यानी ड्यूरिंग बर्थ, अब हमने अभी अभी लाइव बर्थ की बात की, कितने बच्चे पैदा होते हैं, तो उनमें सेक्स रेशियो क्या रहा, इसके ऊपर रिपोर्ट जारी हुई। So sex ratio at birth क्या होता है? सेक्स रेशियो हर हज़ार बर्थ पे, हर हज़ार मेल्स पे जितनी भी बर्थ हुई है, हर हज़ार मेल्स पे कितनी फीमेल्स की बर्थ हुई है उसको बोलते हैं सेक्स रेशियो। तो हज़ार मेल्स पे कितनी फीमेल्स हैं, है ना, और बर्थ के टाइम इसको देखा जाता है तो सेक्स रेशियो एट बर्थ कहला देते हैं इसको। एनुअल रिपोर्ट इसकी किसने इशू की है? Vital statistics based on 2020 civil registration system report, जो कि again registrar general of India issue करता है। तो रजिस्ट्रार जनरल ऑफ इंडिया के 2020 के रिपोर्ट के हिसाब से, उनके वाइटल स्टैटिस्टिक्स के हिसाब से sex ratio at birth SRB highest कहाँ देखा गया? लद्दाख के अंदर। हर थाउजेंड मेल चाइल्ड पे 1104 फीमेल चाइल्ड का बर्थ रहा। ओके, और followed by Arunachal and Andaman and Nicobar islands. Important है ये, ध्यान रखिएगा तीनों ही, first second third, Ladakh, Arunachal Pradesh, Andaman and Nicobar island. Map पे देखेंगे तो इजी रहेगा, लद्दाख ऊपर, अरुणाचल इधर, अंडमान निकोबार आइलैंड नीचे। ठीक है जी, चलिए लोएस्ट सेक्स रेशो कहाँ देखा गया, यानी कि हज़ार मेल्स पे बहुत कम फीमेल्स कहाँ देखी गई? मणिपुर के अंदर लोएस्ट रहा 880, 880। सो यहाँ फीमेल मणि कम मिली है, ऐसे ध्यान रख सकते हैं आप चाहें तो। Followed by Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu, Gujarat, Haryana, Madhya Pradesh. Okay, I think this is it about this news. Moving over to another one. What is the total new total fertility rate, TFR जिसे बोलते हैं, total fertility rate in India as per the National Family Health Survey. National Family Health Survey के मुताबिक नई टोटल फर्टिलिटी रेट क्या है इंडिया के अंदर? आंसर इज टू, टू यानी कि टोटल फर्टिलिटी रेट को आप ऐसे समझिए कि average number of children per woman, जितनी भी महिलाएं हैं, ये सिर्फ रजिस्टर्ड केसेस से ही आप निकाल सकते हैं ना, तो जितनी भी फीमेल्स हैं uh, उनके ऑन ऑन एन एवरेज कितने बच्चे हैं, है ना, तो that will be total fertility rate. तो टू इसका आंसर है और ये कम हो गया है ओवर द इयर्स, पहले ज़्यादा हुआ करता था। Union health minister Mansukh Mandaviya ji ने रिलीज़ की ये रिपोर्ट और ये फिफ्थ राउंड था नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का। सो एन F H S five था ये, ओके। और इसको स्वस्थ चिंतन, स्वास्थ्य चिंतन शिविर के दौरान इसको इशू किया गया वडोदरा में। और total fertility rate it has come down from 2.2 to 2। अब आप ये मत बोलना कि मैम 2.2 कैसे होगा, ये सवा दो बच्चे कैसे होंगे, ये एवरेज है सारी पॉपुलेशन के ऊपर, है ना। सो 2.2 से it has come down to 2 at national level. N F H S four और 5 के, के दौरान ये शिफ्ट देखने को मिला। एन एफ एच एस 4 में it was 2.2, now it has come down to 2। Alright, and only 5 state जिनमें कि इस एवरेज से ऊपर बर्थ रेट देखी गई है, फर्टिलिटी रेट सॉरी देखी गई है, वो हैं बिहार 2.98, मेघालय 2.91, उत्तर प्रदेश 2.35, झारखंड एंड मणिपुर। सो बिहार, मेघालय, यूपी, इनमें फर्टिलिटी रेट टॉप 3 आप बोल सकते हैं। उसके अलावा झारखंड, मणिपुर में एवरेज से ऊपर देखने को मिली है। इसी के अलावा नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे में सिर्फ फर्टिलिटी रेट के बारे में नहीं देखा गया, और भी एस्पेक्ट्स हेल्थ के देखे गए, जैसे कि ओबेसिटी। ओबेसिटी यानी मोटापा। सो, मोटापा जो है फीमेल्स में 21 से 24% देखा गया है, यानी 24% of the female have been categorised as obese, जबकि मेल्स की हम ये बात करें तो 19% से बढ़ के 23% ये हो गया। हम्म, मोटापा बढ़ रहा है, ध्यान रखिए, जंक फूड थोड़ा कम कीजिए। और उसके अलावा अगर हम बात करें इंस्टीट्यूशनल बर्थ की, यानी कि जो हॉस्पिटल्स में आकर के या इंस्टीट्यूशंस में बर्थ होती है, घर पे वो दाई माँ और उन सबसे यू नो इस तरह से बर्थ नहीं करवाई जाती, इंस्टीट्यूशन में प्रॉपर केयर के अंदर जो बर्थ करवाई जाती है, तो उनमें भी इजाफा देखा गया है। 79% से बढ़ के 89% बर्थ्स अब इंस्टीट्यूशनल बर्थ्स हैं। और उसमें भी अगर आप रूरल और अर्बन में कैटेगराइज करें सो 87% जो बर्थ हैं वो रूरल एरियाज़ में देखी गई हैं, 94% अर्बन एरियाज़ में इंस्टीट्यूशनल बर्थ्स देखी गई हैं। ये सारे जो आंकड़े हैं ना, ये ऑफकोर्स आपसे सीधे सीधे भी पूछे जा सकते हैं, नहीं तो जब आप आंसर राइटिंग करते हैं, कोई भी अगर आप स्टेट पीएससी या यूपीएससी कोई भी ऐसा एग्जाम दे रहे हैं जिसमें राइटिंग वाला एस्पेक्ट इंक्लूडेड होता है, तो वहाँ ये आंकड़े लिखने से आपके आंसर में चकाचौंध हो सकती है। सो दीज आर इंपॉर्टेंट. अच्छा, इसके बाद अगर हम बात करें कि कितनी विमेन हैं जो कि बैंक या सेविंग्स अकाउंट को यूज़ कर रही हैं, इस फीचर को इस्तेमाल कर रही हैं, तो अगेन इसमें भी पिछले 4 साल में इजाफा देखा गया है। 79% of the females are using this feature. चलिए नेक्स्ट हम आते हैं, Which state has topped NITI Aayog's Export Preparedness Index 2021? NITI Aayog अलग अलग इंडेक्सेस या रैंकिंग्स इशू करता है, थिंक टैंक है, राइट, प्लानिंग टैंक बोलिए, थिंक टैंक बोलिए इंडिया का है, सरकार का। सो, उसके हिसाब से एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस Index जारी हुआ है कि एक्सपोर्ट के लिए कौन सा राज्य कितना तैयार है या उसके पास कितना स्ट्रॉन्ग सिस्टम या इकोसिस्टम है। सो टॉप किसने किया? गुजरात ने किया। गुजरात ऑब्वियस आंसर है, आपके हिसाब से भी हो जाना चाहिए था दिमाग में ये। सो, गुजरात ने रिटेन की है अपनी पोजीशन। ये सेकंड एडिशन है इस Index का, पिछली बार 2020 के अंदर सबसे पहले ये स्टार्ट किया गया था।
एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस Index. उसके अलावा कौन से राज्य हैं जो कि टॉप फाइव में आ रहे हैं? तो गुजरात तो टॉप पे हो गया, महाराष्ट्र, कर्नाटका, तमिलनाडु, हरियाणा, ठीक। तो ये भी थोड़ा ध्यान रखेंगे हम। Then, um, यूनियन टेरिटरी की अगर हम बात करें तो स्टेट्स की बात हो गई, दिल्ली ने टॉप किया है, followed by Jammu Kashmir, Chandigarh and Puducherry. So Delhi, J and K, Chandigarh आप याद रख सकते हैं। एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस Index मैंने आपको समझा दिया क्या होता है कि कौन सा राज्य या यूनियन टेरिटरी कितना प्रिपेयर्ड है, उसके पास कितना इकोसिस्टम है, अ, कितना इंफ्रास्ट्रक्चर है, कितनी कॉम्पिटिटिवनेस है। सो, अ, बस यही सारी चीज़ें असेस करता है। सो, नीति आयोग की अगली रिपोर्ट के ऊपर चलते हैं। NITI Aayog state energy and climate index. Energy and climate index यानी कि आपकी एनर्जी किस तरह की है। एनर्जी मतलब हमारा खुद का ऑरा नहीं, आपका स्टेट कितनी रिन्यूएबल या कितनी नॉन रिन्यूएबल एनर्जीज पर रिलाई कर रहा है और उनके लिए अगेन आपके इंस्टीट्यूशंस कैसे, कैसे हैं, क्लाइमेट पे कितना पॉजिटिव या नेगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है, तो इन सारे बेसिस पे कुछ पैरामीटर्स हम देखेंगे। अगेन किसने टॉप किया है? गुजरात ने टॉप किया है। सो, नीति आयोग ने state energy and climate index SECI या सेसी आप जो भी बोलें इसको, इसका राउंड वन, अ, जारी किया था और इसके अंदर छह पैरामीटर्स के बेसिस पर ranking दी गई। कौन से वो सिक्स पैरामीटर्स हैं? डिस्कॉम की परफॉर्मेंस। डिस्कॉम क्या है? डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी। डिस्ट्रीब्यूशन कंपनी जो कि एनर्जी डिस्ट्रीब्यूशन में लगी हुई होती है। सो डिस्कॉम की परफॉर्मेंस, एक्सेस, अफोर्डेबिलिटी, रिलायबिलिटी उस एनर्जी की कितनी है, कितने क्लीन एनर्जी इनिशिएटिव्स हैं, एफिशिएंसी कैसी है, एनवायरनमेंट सस्टेनेबिलिटी कितना वो दे रही है और नए इनिशिएटिव आप एनर्जी के फील्ड में कितने कर रहे हैं, क्लाइमेट के फील्ड में कितने कर रहे हैं। इस बेसिस पे लार्ज स्टेट में ही गुजरात ने टॉप किया है। तीन कैटेगरीज के अंदर ranking इशू की गई, large state, small state and union territories. ठीक है, अब वो ranking देख लेते हैं। टॉप थ्री देखेंगे। एग्जामिनर से थोड़ा सा क्वेश्चनिंग करके चलिए। टॉप तो हर कोई याद कर लेता है, तो एग्जामिनर ने बोला चलो अब मैं कैसे, आ, क्रीम छांटूं कि भाई कौन बच्चे बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं, तो मैं सेकंड पूछ लेता हूँ, थर्ड पूछ लेता हूँ। तो आपको ये मिल रहा है top three state larger state category में Gujarat number one, Kerala, Kerala and Punjab GKP हैं, है ना। तो, आ, ये और स्मॉल स्टेट्स कैटेगरी में गोवा, ये एनर्जी और क्लाइमेट Index में इसने टॉप किया है, followed by Tripura and Manipur. Manipur. आप इनके छोटे-छोटे कुछ एक्रोनिम बना के याद करने की कोशिश कर सकते हैं, नहीं तो मैप पे थोड़ा सा इनको अगर आप देख लेंगे तो भी चीज़ें आसान हो जाएंगी। और टॉप थ्री यूनियन टेरिटरी की बात करें तो चंडीगढ़, बिजली जब चमकती है तो चांदी जैसे कलर की दिखती है ना, तो ये छोटा सा एक हिंट आप ले सकते हो, चंडीगढ़ ने टॉप किया है इसके लिए। So Chandigarh, Delhi and Daman and Diu and Dadra and Nagar Haveli. So these are the top performing states and union territories in Energy and Climate Index 2021. Next हम आते हैं इस क्वेश्चन पे, which state has retained its number one spot in Skoch State of Governance Ranking 2021? Skoch की, स्कॉच ग्रुप है जिसने कि ये ranking इशू की है और इसके हिसाब से State of governance, governance वाले एरिया में कौन से स्टेट्स ने टॉप किया है और रिटेन की है अपनी पोजीशन, यानी पहले भी टॉप पे थे और अभी भी टॉप पे हैं। तो देख लेते हैं आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश स्कॉच गवर्नेंस ranking में टॉप पे रहा है। तो यहाँ अंधा गवर्नेंस नहीं चल रहा, आप चाहें तो ऐसे याद रख सकते हैं, आंध्र प्रदेश टॉप पे है, अंधा गवर्नेंस नहीं चल रहा। Second West Bengal, third Odisha. Skoch group ने रिलीज किया है स्कॉच गवर्नेंस रिपोर्ट कार्ड 2021 का नई दिल्ली में, और, अ, performance on various project state, district और email article, print article, municipal level पे अलग-अलग जो गवर्नेंस से रिलेटेड इनिशिएटिव्स थे उन सब के बेसिस पे जजमेंट हुआ है। सदर्न इंडिया से आंध्र प्रदेश ही अकेला ऐसा स्टेट है जिसको कि स्टार ranking मिली है, यानी काफ़ी अच्छे परफॉर्मेंस के चलते स्टार ranking में सिर्फ आंध्र प्रदेश आया। इसके अलावा वेस्ट बंगाल, ओडिशा, गुजरात, महाराष्ट्र बाकी स्टेट हैं स्टार ranking में। देन स्टार ranking की अगर हम बात करें तो किन एरियाज़ की वजह से स्टार ranking दी जाती है? एक स्टेट का कितना फोकस है agriculture, ease of doing business, power energy, social justice, security, water, ये सारे एरियाज़ में आपकी गवर्नेंस कैसी है, यानी कि आपका काम किस तरह से आपकी सरकार का चल रहा है, पॉलिसीज़ कैसी हैं, स्मूथ इकोसिस्टम्स एंड इंफ्रास्ट्रक्चर आप कितना दे रहे हो, पॉलिसी मेकिंग कैसे कर रहे हो। आंध्र प्रदेश ने top position police safety, agriculture, district administration, rural development में भी हासिल की है, apart from, uh, getting star ranking in these areas and being the top in governance rankings. ठीक है, तो काफ़ी अच्छा काम इन सारे एरियाज में आंध्र प्रदेश का चल रहा है। Next, which state has scored overall highest in national e-governance service delivery assessment? Important है बहुत ज़्यादा, ध्यान रखिएगा। वैसे तो जो भी कुछ इस, अ, आज के वीडियो में इनकॉर्पोरेट किया गया, एवरीथिंग इज वेरी इंपॉर्टेंट, तभी आपको हम डिस्कस कर रहे हैं ये। सो, कौन सा स्को-, अ, स्टेट है जिसने हाईएस्ट स्कोर किया है national e governance service delivery assessment N E S D A report 2021? यानी कि, अ, अब इसमें हम बात करते हैं ई गवर्नेंस की। आपके डिजिटल सिस्टम्स कैसे हैं, लोग अपनी कंप्लेंट्स दे पा रहे हो, आप उनका रेजोल्यूशन कितना करते हो, आपके जितने भी डिजिटल फॉर्मेट्स हैं एप्लीकेशन के या फिर, अ, अ, क्या बोलते हैं हम उसको, अ, टेंडर के हो गए या फिर, अ, ग्रीवेंस मैनेजमेंट के हो गए, कंप्लेंट्स रजिस्टर करने के हो गए, सारे कैसे हैं, प्लस आपकी पॉलिसीज़, आपके, अ, रिड्रेसल का टाइमिंग कैसा है, स्टेप्स कैसे हैं। तो आपका बेसिकली डिजिटल गवर्नेंस के बेसिस पे आपको ranking दी जा रही है। तो टॉप किया है केरला ने। टॉप किसने किया? केरला ने। अब अलग-अलग एरियाज में इसमें भी है ना, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक सेक्टर में आपने अच्छा परफॉर्म किया, एजुकेशन के अंदर, हेल्थ केयर के अंदर, लेबर, अ, लॉज के अंदर हो गया, industries, employment, etcetera etcetera. So e governance service delivery assessment, service delivery नाम से समझिएगा कि आप सर्विसेज कितनी जल्दी ऑनलाइन डिलीवर कर रहे हैं। तो केरला ने टॉप किया है। ये सेकेंड एडिशन था इस रिपोर्ट का, बाइनियल ये रिपोर्ट आती है, यानी हर दो साल में एक बार आती है। यूनियन मिनिस्टर डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने इसको इशू किया और ये सिर्फ सेंट्रल मिनिस्ट्रीज पे फोकस करती है और उनकी effectiveness in delivering the services online to the citizens.
एंड, uh, 7 सेक्टर्स के अंदर सर्विसेज देखी जाती हैं, finance, labour, employment, education, local governance, utility, so, social welfare, environment, technology, tourism, etcetera etcetera. Technology नहीं है, टूरिज्म है। तो अब अगर हम इस रिपोर्ट के हिसाब से रैंकिंग्स देखें, भाई हमने बोला टॉप किया है केरला ने, ठीक है, बाकी और कौन सी, अ, केरला ने भी कौन सी कैटेगरी ऑफ स्टेट में टॉप किया, सारी चीज़ें देख लेते हैं। तो अगर हम यूनियन टेरिटरीज की बात करें तो एन एस डी ए 2021 को जम्मू एंड कश्मीर ने टॉप किया है। पहली बार ये ranking में इंक्लूड किया गया और इसने टॉप कर लिया यूनियन टेरिटरीज में। ओके, 6 सेक्टर्स के अंदर, सभी 6 सेक्टर्स में हाईएस्ट रैंक इसने लिया है। North east and hill states की एक अलग कैटेगरी थी, उसमें टॉप किया है नागालैंड ने। N E S D A N से शुरू हो रहा है, नागालैंड एन से, छोटा सा हिंट काम कर सकता है अगर आप दिमाग में रखें। Among remaining state category A Kerala, remaining state category B Odisha. So Kerala, Odisha, Nagaland और जम्मू एंड कश्मीर। और अगर हम ओवरऑल किसी मिनिस्ट्री की बात करें जिसने टॉप किया है ई गवर्नेंस में, तो मिनिस्ट्री, कौन सी मिनिस्ट्री का पोर्टल है जो सबसे टॉप माना गया? होम अफेयर्स का हाईएस्ट ओवरऑल कंप्लायंस स्कोर इसका देखा गया। So home ministry had topped. Next हम आते हैं, what is the percentage of percentage rise in tuberculosis cases in India in 2021 as per India TB report 2022। Tuberculosis या पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस लंग्स को इन्फेक्ट करने वाली डिजीज़ है और इंडिया ने एक, अ, एक हम कहें कि एक विजन ले रखा है कि 2022 तक हमें टीबी मुक्त होना है। तो अब उसी के चलते आप ये देखिएगा कि 2021 में कितने टीबी केसेस में इजाफा देखा गया। 2022 की एक रिपोर्ट आई, इंडिया टीबी रिपोर्ट, उसके हिसाब से आंसर इज 19%। यस, 19% राइज इन केसेस देखे गए। इसका एक काफ़ी बड़ा ऑफ कोर्स रीज़न कोविड वाला टाइम है, ये वो भी हो सकता है। सो इंडिया टीबी रिपोर्ट 2022 को रिलीज़ किया यूनियन हेल्थ मिनिस्टर मनसुख मंडाविया जी ने, और total number of incident TB patient जो कि 2022 में नोटिफाई किए गए अराउंड 19 लाख एज अपोज टू 16 लाख इन 2020। 2020 में, अ, 16 लाख थे, 2021 में 19 लाख हो गए और इजाफा देखा गया अप्रॉक्सीमेटली 19% का। और मॉर्टेलिटी रेट यानी कि कितनी मृत्यु हुई है टीबी के चलते, उनमें भी इजाफा देखा गया है बिटवीन 19 एंड 2020, 11% की बढ़ोतरी देखी गई। ये 2019 और 20 का कंपैरिजन देखा जा रहा है। अगर हम बात करें पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस 15 साल या उससे ऊपर के लोगों में, तो 1 लाख पॉपुलेशन पे 316 केसेस, हाईएस्ट, अ, प्रिवेलेंस इसकी देखी गई दिल्ली में और लोएस्ट प्रिवेलेंस इसकी देखी गई केरला के अंदर। Okay, so these are some of the additional facts. फिर हम आते हैं अगले क्वेश्चन पे, which state has topped fourth food safety index awards FSI. So FSI awards का फोर्थ एडिशन ये रहा, announced by Union Health Minister Mansukh Mandaviya on the occasion of World Food Safety Day. चलिए, ब-, पिछले, अ, क्वेश्चन से रिलेटेड और इस क्वेश्चन से रिलेटेड मैं आपसे एक सवाल पूछती हूँ, बताइएगा मुझे।
इंटरनेशनल या वर्ल्ड टीबी डे और वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे दोनों दिवस कब पड़ते हैं? ठीक है, so world food safety day and world TB day, इन दोनों की तारीख जल्दी से बताइए, कभी ना कभी तो हमने याद करवा ही रखा है आपको। ओके, तो, अ, फोर्थ फूड सेफ्टी Index के अंदर कौन से स्टेट ने टॉप किया है? Answer is Tamil Nadu. Tamil Nadu. So F S I के अंदर सिर्फ टॉप स्टेट जानने से अलग-अलग कैटेगरी में है अगेन, ये पूरे, अ, इंडिया को आप एक ही कैटेगरी में सारे स्टेट्स या यूनियन टेरिटरी को डाल के ranking नहीं निकाल सकते हो सबके, क्योंकि अलग-अलग parameters in terms of population and sizes हैं, तो वो ध्यान में रखना होता है। सो अगेन तीन कैटेगरी के अंदर अवार्ड्स देखे जाएँगे। उससे पहले देख लेते हैं F S, F S S A I के बारे में, because ये जो Index है ये F S S A I issue करता है, that is food safety standards authority of India. और ये 2018-19 से स्टार्ट हुआ ये Index, और इसका एम है एक कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करना, अडल्ट्रेशन वगैरह जो होता है या फूड सेफ्टी में जो भी कोताही बरती जाती है उसको ख़त्म किया जा सके, ताकि जब स्टेट और यूनियन टेरिटरीज आपस में कॉम्पीट करेंगे तो स्टैंडर्ड्स भी इंप्रूव करेंगे, राइट। ये जो अवार्ड ये तीन कैटेगरी के अंदर दिया गया, large state category, small state category and union territory. Large state category के अंदर तमिलनाडु वन, स्मॉल स्टेट कैटेगरी के अंदर गोवा ने अच्छा काम किया, जैसे एनर्जी और क्लाइमेट में भी किया था, और यूनियन टेरिटरी में जम्मू एंड कश्मीर ने किया। ओके, जब भी आप रैंकिंग्स याद करते हैं ना स्टेट या यूनियन टेरिटरी की, तो पुराना रिवाइज करते चला कीजिए। जैसे गोवा का मेंशन है, अच्छा इसने ये इसमें भी टॉप किया था, इसने इसमें भी टॉप किया था, तो रिविजन और कोरिलेशन बहुत अच्छा बैठ जाता है। अब देखिए, जब मैंने आपको कहा थोड़े टाइम पहले कि जो भी पिक्चर दी जाती है न्यूज़ के साथ उस पर भी गौर फरमाया कीजिए, क्योंकि यहाँ आपको टॉप लिखा हुआ दिख रहा है, सिर्फ top state, top union territory, लेकिन अगर आप इस पिक्चर पे गौर करेंगे तो यहाँ टॉप थ्री आपको देखने को मिलते हैं, राइट। तो एग्जामिनर अगर आपसे टॉप टू या टॉप थर्ड पूछ लेता है तो ये मत बोलिएगा मैम आपने बताया नहीं था, बिल्कुल बताया था, आपने ध्यान शायद नहीं दिया, right. So large state category में तमिलनाडु, गुजरात, महाराष्ट्र, ये क्रोनोलॉजी रहेगी। स्मॉल स्टेट में गोवा, मणिपुर, सिक्किम, यूनियन टेरिटरी में जम्मू कश्मीर, दिल्ली और चंडीगढ़, राइट। अगला जो रिपोर्ट है that is related to road accidents. Helmet, seat belt बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। As per the road accident in India 2020 report released recently, which state or union territory recorded highest accident severity in 2020? Highest accident severity 2020 की रिपोर्ट के हिसाब से कौन से राज्य में देखी गई? सिवियरिटी का मतलब ये है कि अगर एक्सीडेंट हो रहा है तो लोग जान गंवा रहे हैं, ठीक है। अगर हाथ पांव टूट गए और ठीक है आप उठ के चल दिए तो उसको सिवियर कंसिडर नहीं किया जा रहा है। एक तो होता है कितने एक्सीडेंट हुए, कौन से राज्य में सबसे ज़्यादा एक्सीडेंट हुए, ठीक है, एक वो कैटेगरी होगी। एक होगी कि एक्सीडेंट हुए और मौत सबसे ज़्यादा हुई है, ठीक है। तो ये दोनों ही केसेस हैं, तो अभी देखते हैं।
तो सिवियरिटी 100 पर 100 एक्सीडेंट देखी जाती है कि 100 एक्सीडेंट हुए तो उसमें से कितने एक्सीडेंट्स में लोगों ने अपनी जान गंवाई है। तो मैं आपको बता दूं हर 3 एक्सीडेंट में से एक एक्सीडेंट फेटल हो रहा है इंडिया में इस रिपोर्ट के हिसाब से। So take very good care of yourself because you are very important, not just for you but for your family members, for your loved ones. So अब हम आते हैं आंसर पे। मिजोरम सबसे ज़्यादा सिवियरिटी एक्सीडेंट्स की 2020 के अंदर देखी गई मिजोरम के अंदर। मिजोरम में हर 100 एक्सीडेंट्स में से 79 एक्सीडेंट्स में फेटल इंसिडेंट्स देखा गया, यानी मृत्यु देखी गई, followed by Bihar, Punjab. Now lowest number road accidents का, अब ये नहीं है कि 2020, अ, जैसे जैसे समय बढ़ रहा है सिवियरिटी या एक्सीडेंट बढ़ रहे हो, नो, सिवियरिटी ज़रूर बढ़ी है लेकिन नंबर ऑफ रोड एक्सीडेंट्स कम हुए हैं। अगर 2000 से कंपेयर किया जाए तो लोएस्ट नंबर रोड एक्सीडेंट 2020 के अंदर दर्ज हुए। काफ़ी पॉसिबल कॉज ये भी हो सकता है कि भाई कोविड चल रहा था, बाहर ही नहीं निकले हो। Anyways, and least death since 2010। Overall अगर आप कंपेयर करोगे ना, टोटल कितने एक्सीडेंट हुए पूरे साल में या पूरे साल में कितनी मृत्यु हुई, तो वो कम हुई है, लेकिन हर 100 एक्सीडेंट में कितनी सिवियरिटी हुई वो बढ़ा है। ओके, तो, अ, इस साल में ये दो चीज़ें कम हुई हैं, total road accident and total deaths, fine. लेकिन road accident severity, that is number of persons killed per 100 accidents, ये इंक्रीज हो गया है 36, हाईएस्ट सिंस 2000, 2000 से लेके 2020 तक पिछले एक दशक के अंदर सबसे ज़्यादा सिवियरिटी 2020 के अंदर दर्ज की गई, यानी हर 100 एक्सीडेंट में 36 पीपल आर, uh, 36 एक्सीडेंट्स वर सिवियर, फेटल, यानी कि every third accident was fatal. ध्यान रखिएगा इस रिपोर्ट को, जब भी घर से बाहर निकलें सुरक्षा कीजिएगा खुद की। Next is as per Deloitte's women in boardroom report, Deloitte's की विमेन इन बोर्डरूम, बोर्डम नहीं है, विमेन इन बोर्डम तो, तो बहुत सारी आ जाएंगी, लेकिन women in boardroom report, what is the percentage of women representation of board seats in India in 2021? 2021 में जितनी भी कंपनीज होती हैं उनके बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स होते हैं, बोर्ड सीट्स होती हैं, उसमें विमेन का रिप्रेजेंटेशन कितना रहा डिलॉइट की विमेन इन बोर्डरूम रिपोर्ट के हिसाब से? आंसर इज 17.1%। तो 17.1% महिलाएं हैं जो कि बोर्ड सीट्स में रिप्रेजेंटेशन इनका देखा गया 2021 में, बाकी सब पे पुरुष विद्यमान थे। In India women representation increased by 9.4% from 2021 to 17, तो इजाफा हुआ है, दुख में आने की बात नहीं है महिलाओं, इम्प्रूवमेंट तो आ रहा है, 9.4% से लेकर के अब 17.1% पे पहुंचे हैं आप 2014 से 21 में।
अधिकतर आंकड़ों में ना आपको ये देखने को मिलेगा 2014 से कंपैरिजन, वाई? बिकॉज सरकार बदली थी, है ना। तो ये ऐसा मत सोचिएगा अरे 2014 से क्यों कंपेयर करते हैं, 2010 से क्यों नहीं करते हैं या 11 से क्यों नहीं करते, ऑब्वियसली रीजंस हैं एक, एक कंपैरिजन स्ट्राइक करने के लिए। The report finds that globally, अगर हम ग्लोबली पूरे वर्ल्ड वाइड बात करें तो विमेन 19.7% बोर्ड सीट्स होल्ड करती हैं, जो कि 2018 से बढ़ा है 2.8%। तो ग्लोबली भी इजाफा हुआ है, इंडिया में भी इजाफा हुआ है। ग्लोबली आज की तारीख में 19.7% बोर्ड सीट्स हैं फीमेल्स के हाथ में और इंडिया में 17.1। ओके, और इसी अगर रेट से इजाफा हुआ तो दो हज़ार पैंतालीस, टू थाउजेंड फोर्टी फाइव लग जाएगा पैरिटी, यानी सिमिलर एक स्टेट लाने में मेल और फीमेल में इन बोर्ड रूम रिप्रेजेंटेशन। तो यहाँ पे जो आंकड़े हैं वो ये बताना चाह रहे हैं कि थोड़ा जल्दी जल्दी फीमेल्स बोर्ड रूम में पहुँचिए और उसके लिए फीमेल्स को एक कदम उठाना पड़ेगा। हम मेल्स को आ, इसके लिए गुनहगार नहीं ठहरा सकते हैं। You have to stand for your own education, you have to stand for your own career and profession, and you have to stand for your own rights. Nobody is keeping you down, it is you and only you is keeping you down. अगर आपको लगता है कि आपको कुछ करना है तो कीजिए, सिंपल सी ऐसी बात है, है ना। चलिए, ओहो ये थोड़ा ज़्यादा ही एनलार्ज हो गया है, kindly adjust with it. Periodic labour force survey PLFS 2020 और 21 की ये रिपोर्ट है जो अब हम डिस्कस करेंगे। Periodic labour force survey, so labour force के बारे में देखते हैं, ऑर्गेनाइज और अनऑर्गेनाइज के बारे में। Ministry of statistics and programme implementation ने इसको इशू किया। अनएम्प्लॉयमेंट रेट के अंदर एक गिरावट देखी गई ऑफ 0.6%, 2020-21 में 4.2% था और 2019-20 में ये 4.8% था, यानी कि जो अनएम्प्लॉयमेंट रेट है वो गिरा है, लोगों के अंदर जो बेरोज़गारी है वो कम हुई है अगर आप 19-20 और 20-21 को कंपेयर करें। 19-20 में 4.8% था, अब गिर के कितना हो गया 4.2%, तो 0.6% की गिरावट देखी गई, which is a positive sign. Rural areas के अनएम्प्लॉयमेंट रेट की बात करें तो 3% चल रहा है और अर्बन एरियाज में यही अनएम्प्लॉयमेंट रेट 6.7% चल रहा है। शहर का बच्चा थोड़ा झिझकता है ना, इंसान थोड़ा झिझकता है, ये हर कोई काम थोड़ी कर लूँगा मैं, can be one of the reasons, है ना, I can not be judgemental, can be one of the reasons. Migration rate की अगर हम बात करें तो माइग्रेशन रेट 28.9% पे इस रिपोर्ट के हिसाब से एग्जिस्ट कर रहा है। पलायन जिसे हम बोलते हैं ना, माइग्रेट करना। अनएम्प्लॉयमेंट रेट जनवरी मार्च 2022 के आंकड़ों के हिसाब से अगर हम एनएसओ के देखें, that is national statistical office, तो 8.2% रही ओवरऑल अनएम्प्लॉयमेंट रेट जैन मार्च 2022 में 8.2% रही और जैन मार्च 2021 में जो ये थी तो दैट वाज 9.3%। तो यहाँ पे भी थोड़ा पॉजिटिव फैक्टर देखने को मिला है, right. And, uh, this is it about joblessness और अनएम्प्लॉयमेंट रेट को कैसे डिफाइन करते हैं? Percentage of unemployed people in the labour force. सीधा है कि पूरी लेबर फोर्स में कितने लोग अनएम्प्लॉयड हैं उससे हम निकालते हैं। तो 2021 के आंकड़े देखें तो 9.3 थी और उसी समय यानी Jan टू मार्च 2022 के देखें तो it has come down to 8.2%। तो ये आप थोड़ा ध्यान रखेंगे अगेन। नेक्स्ट हम आते हैं which union ministry release the performance grading index for districts PGID। Performance grading index for district कौन सी मिनिस्ट्री ने रिलीज किया? तो परफॉर्मेंस ग्रेडिंग Index रिलीज किया मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने, ठीक है, ग्रेडिंग का मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने। दो साल का या दो बार के जो Index थे वो इकट्ठे रिलीज किए गए। So department of school education and literacy D O S E and L and ministry of education ने रिलीज किया centre's first ever performance grading index for districts. पहले स्टेट के लिए इशू किया जाता था, उसकी सक्सेस के बाद ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पे किया गया और इसके आंकड़े रिलीज किए गए 2018-19 और 19-20 ईयर के लिए, ठीक है, स्टेट्स एंड यूनियन टेरिटरीज। तो हर स्टेट यूनियन टेरिटरी के डिस्ट्रिक्ट लेवल पे जाकर के ग्रेडिंग की गई और उसके हिसाब से रिपोर्ट सामने आई है। असेसमेंट ग्रेड्स देखेंगे, 10 ग्रेड्स के अंदर डिस्ट्रिक्ट्स को असेस किया गया। जैसे स्कूल में ग्रेडिंग होती है कि अगर आपके इतने से इतने परसेंटेज मार्क्स आए तो ये ग्रेड मिलेगी, इतने से इतने परसेंटेज मार्क्स आए तो ये ग्रेड मिलेगी। सेम काम डिस्ट्रिक्ट लेवल पे किया गया कि आपके एजुकेशन सिस्टम के रिजल्ट्स के हिसाब से कि बच्चे, बच्चे कितने पास हुए, कितना क्या हुआ, बच्चे कितने पास हुए, that is just one of the criteria. आपके एजुकेशन सिस्टम को असेस किया गया बहुत सारे पैरामीटर्स पे, 6 कैटेगरी में 83 पैरामीटर्स में 600 पॉइंट्स के ऊपर के आउटकम कैसा है, आपका सिस्टम कैसा है, मेथडोलॉजी क्या है, एटसेट्रा एटसेट्रा, उसके बेसिस पे असेस करके और आपको ग्रेडिंग दी गई। किसको? डिस्ट्रिक्ट्स को। ओके, सो पीजीआई स्ट्रक्चर ने 600 पॉइंट्स पे 83 इंडिकेटर्स पे 6 कैटेगरीज में सारे डिस्ट्रिक्ट्स को परखा है, जैसे कि outcome result, effective classroom transaction कैसा हो रहा है यानी बातचीत कैसी हो रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर कैसा है, student entitlement, safety, protection, digital learning, governance, ये सारे एस्पेक्ट्स को देख करके और जो ranking निकल के आई हैं वो हम थोड़ा देखते हैं। अब जो सबसे टॉप मोस्ट, अ, ग्रेड है जो अचीव किया जा सकता है उसको कहा गया दक्ष। ये याद रखिएगा बिकॉज ये पूछा जा सकता है, दक्ष और आकांक्षी 3, ये सबसे लोएस्ट ग्रेड है। बिल्कुल आप लोएस्ट परफॉर्म करोगे तो आकांक्षी 3 मिलेगा आपको, और सबसे अच्छा आपका डिस्ट्रिक्ट परफॉर्म करेगा तो हाईएस्ट ग्रेड इज दक्ष। दक्ष इज 90% से ज़्यादा अगर आपका स्कोर रहता है, और आकांक्षी 3 अगर 10% से भी नीचे वाले कैटेगरी में आप आते हो। ओके, अब जब ये पूरी स्टडी की गई, अ, तो दक्ष कैटेगरी में तो कोई भी डिस्ट्रिक्ट लाई नहीं किया, यानी 90% से ज़्यादा किसी को भी मार्क्स नहीं मिले। फिर उसके बाद नेक्स्ट लेवल पे आता है हाँ, थ्री डिस्ट्रिक्ट फ्रॉम राजस्थान जो कि सेकंड, और यहीं पे मैं आपके लिए क्वेश्चन छोड़ रही हूँ, चलिए बताइए दक्ष से नीचे वाली ग्रेडिंग, अ, जो है उसको क्या नाम दिया गया है, बताएंगे? चलिए बताइए। तो सबसे ऊपर है यानी 90% से ज़्यादा अगर मिलता है तो आपको दक्ष ranking मिलेगी। 80 टू 90% वाली जो कैटेगरी है उसका नाम, सॉरी नो पॉइंट, मैंने लिखा हुआ है उत्कर्ष ग्रेड, सॉरी छोड़ो। सो, उत्कर्ष, अ, अ, ग्रेड है जो कि राजस्थान के 3 डिस्ट्रिक्ट को मिला है सिर्फ, राइट। कौन कौन से वो 3 डिस्ट्रिक्ट, वेरी इंपॉर्टेंट। उत्कर्ष ग्रेड क्या है, 80 टू 90% अगर आप लेकर के आते हो तो सीकर, झुंझुनू, जयपुर, सीकर, झुंझुनू, जयपुर, तो ये 3 हैं जिनको कि उत्कर्ष ग्रेड मिला है और दक्ष ग्रेड में कोई भी नहीं आया। फिर बात करते हैं आकांक्षी ग्रेड की, तो लोएस्ट परफॉर्मर्स 1 आउट ऑफ 50, बिल्कुल लोएस्ट, आकांक्षी 3 में भी सबसे लोएस्ट कैटेगरी में जो गए हैं, ठीक है। अ, यहाँ पे एक चीज़ समझिएगा, ग्रेड के अंदर बहुत सारे आएंगे, उनमें भी जो टॉप होते हैं या जो लोएस्ट में भी सबसे बॉटम पे होते हैं उनकी हम बात कर रहे हैं। तो जो सबसे बॉटम मोस्ट डिस्ट्रिक्ट रहे वो कौन से रहे? असम के साउथ सलमारा मानकाचार, मध्य प्रदेश का Alirajpur, North Garo Hills and South Garo Hills Meghalaya के, एंड त्रिपुरा का खोवई। ये हैं जो कि लोएस्ट स्कोर बेयरिंग डिस्ट्रिक्ट्स रहे, ये चार, तो ये आपको याद रखने हैं। असम से एक, मध्य प्रदेश से एक, मेघालय से और त्रिपुरा से। Fine. Then Indian education system की अगर हम बात करें, क्योंकि ये जो पूरा, अ, डिस्ट्रिक्ट को रेट करने का सिस्टम है कहीं ना कहीं एजुकेशन सिस्टम को और बूस्ट करने में हेल्प करेगा। अगेन कॉम्पिटिटिव एनवायरनमेंट क्रिएट करने की कोशिश है, स्टेट लेवल पे हो रही थी, अब डिस्ट्रिक्ट लेवल पे है, तो डिस्ट्रिक्ट आपस में कॉम्पीट करेंगे, अच्छी ग्रेडिंग लाने की कोशिश करेंगे, तो एजुकेशन सिस्टम इंप्रूव होगा। इंडिया का जो एजुकेशन सिस्टम है वन ऑफ द लार्जेस्ट है वर्ल्ड में, 15 लाख स्कूल्स हैं, 97 लाख टीचर्स हैं, नियरली 26 करोड़ स्टूडेंट्स हैं जो कि अलग-अलग सोशो इकोनॉमिक बैकग्राउंड को बिलीव बिलोंग करते हैं। तो अगेन आंसर राइटिंग के लिए एक अच्छा पॉइंट है आपके पास। अगले न्यूज़ पे फटाफट बढ़ते हैं। Which organisation has recently released inequality kills report? Inequality kills report हाल ही में कौन से इंस्टीट्यूशन ने रिलीज किया, यानी पिछले 6 महीनों में? सो ऑक्सफैम इंडिया ने, ऑक्सफैम इंडिया ने ये रिपोर्ट रिलीज की और इसमें बेसिकली ये बताया कि 2021 में जो टॉप के कुछ, अ, रिचेस्ट लोग हैं उनके पास कितनी वेल्थ एक्यूमुलेट हुई है और जो नीचे का तबका है वो रिमेनिंग, अ, उससे काम चला रहा है। ठीक है, तो एक बार देख लेते हैं। According to Oxfam, Oxfam India inequality kills report, wealth जो इंडिया के रिचेस्ट की है वो पीक पे पहुंची 2021 में, यानी मैक्सिमम वेल्थ, अ, उनके पास इकट्ठी हुई। और इस रिपोर्ट ने इंडिया को वेरी अनइक्वल कंट्री बताया है, वेरी अनइक्वल। ओके, टॉप 10 लोग जो हैं इंडिया के, उनके पास इंडिया की पूंजी का 57% यानी पूरी वेल्थ का 57% इकट्ठा है।
राइट। और जो नीचे के 50% लोग हैं, पूरी आबादी का जो बॉटम हाफ है, उसके पास पूरी संपदा या पूरी वेल्थ का 13% ही है, उसी से वो काम चला रहे हैं। ये रिपोर्ट के आंकड़े सामने आए हैं। रिपोर्ट ये भी बोलती है कि 84% इंडियन हाउस होल्ड ने इनकम डिक्लाइन देखा कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के दौरान। कितने परसेंट ने? 84% ने। उसके अलावा रिचेस्ट 98 इंडियंस जो हैं own the same wealth as bottom 552 million people. जो सबसे नीचे तबके के 552 मिलियन लोग हैं उनके पास टोटल जितनी वेल्थ है उतनी वेल्थ टॉप 98 इंडियंस के पास अकेले इकट्ठी है। ये कंपैरिजन स्ट्राइक करके बताया। नंबर ऑफ इंडियन बिलियनियर्स जो थे वो राइज हुए 102 से 142 कोविड के दौरान। So richer rich became richer and poor became poorer, एक तरह से ये एक स्ट्राइक कर रही है रिपोर्ट ऑक्सफैम इंडिया की। Top wealth of top 100 families 57.3 trillion touch कर गई 2021 के दौरान, ठीक है। और उसके फैक्टर्स बहुत ऑब्वियस हैं, है ना, बहुत ऑब्वियस फैक्टर्स हैं। जो नीचे तबके के लोग थे उनका रोज़गार वगैरह सब रुक गया इस दौरान, और जो रिचेस्ट होते हैं ऑफ कोर्स अगर वो फार्मास्यूटिकल से होंगे या फिर वो बाकी एरियाज से होंगे तो उनका उनकी पैसिव इनकम नहीं रुकती है ना। That is how the dynamics work in the economy. So but ये स्ट्राइकिंग जो फैक्ट्स थे वो हम थोड़ा ध्यान रखेंगे। अगेन आंसर राइटिंग में अगर वन डे एग्जामिनेशन में पूछे जाएँ तो इंपॉर्टेंट है। लास्टली हम आते हैं what is the global rank of LIC, that is Life India Insurance Corporation, in the Brand Finance most valuable insurance brand in 2021। Brand Finance ने एक ranking इशू की, global ranking, global rank life LIC का क्या रहा। So LIC most valuable insurance brand के तौर पे टेंथ रैंक पे एग्जिस्ट किया इसने, ठीक है। और इसकी वैल्यूएशन कितनी देखी गई, 8.656 बिलियन डॉलर्स, यानी कि 64,722 करोड़। तो अगर सिर्फ हम इन लाइफ इंश्योरेंस या इंश्योरेंस ब्रांड की बात करें तो इंश्योरेंस ब्रांड कैटेगरी में मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड में LIC कौन से नंबर पे आई, टेंथ नंबर पे आई। लेकिन अगर हम ग्लोबल ब्रांड ब्रांड की बात करें, इंश्योरेंस वगैरह हटा दीजिए, ग्लोबली अगर सारे ब्रांड्स की बात करें तो LIC का रैंक क्या रहा, टू हंड्रेड एंड सिक्स्थ रैंक इसका रहा, जो कि इसने इंप्रूव किया है पिछले साल से। और अगर हम टॉप ब्रांड की बात करें इंश्योरेंस में तो Ping An Insurance of China top insurance brand के तौर पे इस ranking में उभर के आया। So with this we are done with all the national rankings जो कि नेशनली इंट्रोड्यूस की गई, वो ranking हो, सर्वे हो, Reports हो, वो सब आपके सामने रख दिया है। रियली होप ये सब याद हो गया हो गया। I as usual be leaving you with a thought, nothing can be improved if it is not measured. बहुत सही कहा गया है, कोई भी चीज़ आप इम्प्रूव नहीं कर सकते जब तक कि आपने उसको एग्जिस्टिंग आप कहाँ लाइक कर रहे हो वो आपने मेजर नहीं किया। जैसे आप इतने सारे इंडिसेस, रैंकिंग्स, Reports देखते हो, इन सब में कुछ आंकड़े आपके सामने आते हैं, स्टैट्स आपके सामने आते हैं, यही तो बताते हैं कि पिछले साल से इंप्रूवमेंट हुआ है या या डिग्रेडेशन हुआ है। सिमिलरली हम अपनी लाइफ पे अगर बात करें, आप एज एन इंडिविजुअल, आप एज अ स्टूडेंट, आप ऑन हेल्थ फ्रंट, आप ऑन पर्सनल फ्रंट, आप ऑन मेंटल पीस फ्रंट या कोई भी फ्रंट जिस पे आप इंप्रूवमेंट चाह रहे हैं, वो तब तक लाना थोड़ा डिफिकल्ट होगा जब तक कि आप एग्जिस्टिंग को मेजर नहीं कर रहे। आपको वेट लॉस या गेन करना है, पहले पता करिए कितना वेट है। आपको अपने स्टडी का रिजल्ट मैप करना है तो पता करिए डेली आप कितना कितना पढ़ रहे हैं। तो मैपिंग और measurement is the key for any sort of improvement. So अभी तक शुरू नहीं किया है तो try, try trying it and I am sure you will be finding good results. At least पता चलेगा कहाँ जा रहे हैं, पिछले एक हफ्ते में क्या किया क्या नहीं किया, है ना। जैसे अगर चाह रहे हैं कि दिन में दस ग्लास पानी पीना है तो ट्रैक करना शुरू कीजिए, आज मैंने कितना पिया, कल कितना पिया, परसों कितना पिया। सो ऑटोमेटिकली आपके हैबिट में इनग्रेन होगा। On this note I take your leave, see you very soon. Until then take good care of yourself. Bye bye.